बैठिए बैठिए, मैं आ रहा मैं आ रहा मैं, क्या हुआ?
आज मैं ये पूछ रहा हूँ सर कि आज ये वही मुद्दा है जो अयोध्या में हुआ, जो एक 12 साल की बच्ची के साथ समाजवादी पार्टी के नेता, मंडल अध्यक्ष और अवधेश सिंह पासी के साथ घूम करके खाने वाले बैठने वाले, उसने 12 साल की लड़की के साथ बलात्कार किया है, एक दलित महिला के लिए के साथ बलात्कार किया है। अब बताइए, जो पीडीए पीडीए का नाम देते थे,
मैं, मैं, मैं मुद्दा इस ये नहीं है, मुद्दा ये नहीं है, लेकिन ये मुद्दा अपने आप में बहुत बड़ा मुद्दा है जी, लेकिन ये मुद्दा नहीं जी जी जी
बहुत बड़ा मुद्दा है सर, एक नाबालिग बच्ची है, 12 साल की बच्ची सर, ये घोर अपराध हो रहा है इस देश में समाजवादी के ओर, ओर से, और एक ही मंडल से हुए।
जी। मैं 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 बैठिए बैठिए बैठिए, मैं मैं ये नहीं मुद्दा है, लेकिन यहाँ ये मुद्दा अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। जब समाजवादी पार्टी के, और सिर्फ समाजवादी पार्टी के क्यों, बाकी सारे लोग जब बोलेंगे तो इस मुद्दे पे जरूर बोलेंगे, जरूर बोलेंगे। बिन्नू जी आप बोला, क्योंकि उन्होंने कह दिया मुद्दा तो ये नहीं है, मुद्दा तो ये है, मुद्दा तो कुछ और था, मुद्दा तो राहुल, मैं बिल्कुल बोल दीजिएगा, मुद्दा बिल्कुल बोल दीजिएगा बिन्नू जी, थोड़ा धैर्य, थोड़ा सब्र।
जवाब तो दे ही दूं मैं उसका, मैं, मैं, मैं जो बोला उनका सर उसका जवाब दे।
अब बोल दिया, आक्रमण कर दिया, कोई आक्रमण आप पे नहीं किया है, ये पूरी समाज और पूरी व्यवस्था पे है। अब चुपचाप, अब तो मन में तसल्ली पड़ गई ना, मुस्कुराइए नहीं। मुद्दा ये नहीं था, मुद्दा कुछ और था, और मुद्दा ये था कि rahul gandhi ने कहा कि ed के अंदरूनी सूत्रों से हमें पता चला है कि मुझ पर छापा पड़ने वाला है, मुझ पर छापा पड़ने वाला है, ये अंदरूनी सूत्रों से पता चला है। बीजेपी के एक वरिष्ठ नेता ने पूछा कि आपको पता कैसे चल गया, ये कौन सा अंदरूनी सूत्र है, जरा मुझे बताइए, कैसे पता चल गया कि आपको आपके ऊपर छापा पड़ने वाला है। बहस ये थी, लेकिन क्योंकि आपने ये मुद्दा रख दिया, मैं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता को और एज एन एंकर, इस प्रोग्राम के एक एंकर होने के नाते संवेदनशील मुद्दा है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई और कोई भी बचने ना पाए, ये मैं निवेदन करना चाहता हूं कि और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हूं जी, राजनीति ना हो इस मुद्दे पे मैं बिल्कुल स्पष्ट तौर से कह रहा
देखिए, मुद्दा ये नहीं है, अगर इन्होंने पूछा है तो बताना जरूरी है, मैं समझता हूं। अगर इस तरह से आप किसी को किसी के साथ जोड़ देंगे तो क्या विजय माल्या का फोटो माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ आता है कि माननीय प्रधानमंत्री जी उन भगोड़ों के साथ शामिल हैं? क्या इस चीज को हम मानेंगे? इस तरह से किसी के
साथ बैठ करके खाना खाता है और देश और देशवासी के साथ घूम करके जो है समाजवादी के लिए वोट मांगता है, समाजवादी पार्टी का मंडल अध्यक्ष है।
अरे
और क्या?
हूं। आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है। संवेदनशील मुद्दा, इसमें कोई राजनीति नहीं होगा। मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है जिसके साथ ये घिनौनी हरकत की है वो समाज पे, पूरी व्यवस्था पर एक बहुत बड़ा धब्बा है। मुद्दा ये है। अब तुम राजनीति सीख गए वैसे, तुम्हें आ गई है राजनीति करना। मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है और ये व्यवस्था पर चोट है, ये पूरी पूरे सामाजिक व्यवस्था इसके इसमें सारी पर चोट है और ये बहुत बहुत संवेदनशील मुद्दा नहीं। पिन्नू जी मैं मुद्दे पे लौटूंगा। मैं ठीक बिल्कुल ठीक है। झंडा ले आए, जय हो। कहां से आना हुआ? क्या बजे आ जाते हैं वैसे? यहां क्या बजे आ जाते हैं आप? ना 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 ना, आज मैं जल्दी आया था, पौने पांच में आ गए थे। कहाँ रहते हैं? दिल्ली में। अब तो रिटायर हो गए, कोई काम नहीं है तो यहीं आ जाते हैं। नहीं नहीं, मेरे दर्शन क्या, दर्शन क्या, बात बोलने के लिए आते हैं, दर्शन हमारे लिए आप बना रहे हैं हमको। हाँ जी, बहुत अच्छा है, स्वागत है आपका। क्या नाम है साहब? अशोक जी, बहुत बहुत स्वागत है। जनाब कहां से आना हुआ? बिहार से। कहां से?
कटिहार जिला से।
कटिहार से। बहुत बहुत स्वागत, एकदम बॉर्डर से हैं आप। क्या नाम हो गया साहब?
नैयर हुसैन।
नैयर हुसैन साहब, बहुत बहुत स्वागत है नैयर जी। जब बातचीत का सिलसिला जुड़ेगा तो जरूर इसमें पार्टिसिपेट करिएगा। जय हिंद, जय हिंद, जरूर उसमें शरीक होइएगा। मैंने मुद्दा रखा, हालांकि ये डिबेट ऐसी डिबेट है कि कहां से शुरू होगी, कहां पे पहुंचेगी, किसी को खुद नहीं पता होता। और आज मैं बोलूं मुद्दा, उससे पहले ही ये कूद गए मुद्दे पे। बहुत ध्यान से, धैर्य के साथ। सबसे पहले बीजेपी को कि जो आज rahul gandhi ने कहा कि पढ़ने वाला है, तो ये आभास पर इन्होंने एंटिसिपेट किया। हालांकि वो वायनाड पे है, वायनाड की घटना पर भी मुझे बोलना चाहिए। बहुत संवेदना के साथ सारे लोगों को इस बात पे ध्यान रखना चाहिए कि जो आपदाएं आ रही हैं वो सहज नहीं है। जी जनाब,
देखिए, <clears throat> rahul gandhi सिर्फ व्यक्ति नहीं, एक अनकंट्रोल अभिव्यक्ति भी है। rahul gandhi ये साबित कर रहे हैं कि कांग्रेस ने इस सिस्टम में बहुत से ऐसे लोग लगा रखे हैं जो उन्हें सूचनाएं देते रहते हैं। उनके समय पर कोर्ट ने कहा था it seems it's a cat page, पिंजड़े का तोता लगा लग रहा है एजेंसियां। अब आप बताएं कि ed सीबीआई किसी के घर जाएगी तो क्या चाय नहीं पिलाएंगे, उसके यहाँ नहीं जाएगी? दूसरी बात,
उन्होंने कहा कि मैं बाहें खोलकर ed की स्वागत के लिए तैयार हूं और चाय और बिस्किट भी खिलाऊंगा।
अगर वो नहीं भी करे तो उनके ऊपर तो ed का ऑलरेडी जमानत पर चल रहे हैं। आदरणीय rahul gandhi और परम आदरणीय सोनिया गांधी ed के केस में ऑलरेडी जमानत पर हैं। उनके और जेल के केस के बीच में सिर्फ एक बेल के कागज का अंतर है।
राइट, ये कैसे पता चला आपको कि ed उनको पकड़ने वाली है या ed उनको ऊपर आने वाली है, ये कैसे पता चला?
प्रतीक जी देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसा क्यों हो रहा है। rahul gandhi जी जिस तरह से गरीबों की आवाज बने हैं, मध्यम वर्ग की आवाज बने हैं, किसानों नहीं नहीं किसानों की आवाज बने हैं, देश के नौजवानों की आवाज बने हैं, देश के सेना के जवानों की आवाज बने हैं, उससे एक बात तो तय है कि देश की सरकार की, आदरणीय प्रधानमंत्री जी की और आदरणीय गृह मंत्री जी की नींद उड़ी हुई है इस समय।
तो वही बने रहिए ना,
तो इसीलिए, और हमने देखा है पिछले दस साल में किस तरह से इस सरकार ने एक के बाद एक करके विपक्षी नेताओं पे ed और सीबीआई के केसेस करवाए।
तो डर गए क्या आप?
अब आइए दूसरी बात, नहीं डरे नहीं है, हम तो स्वागत कर रहे हैं।
हाँ।
rahul gandhi जी ने यही तो बोला है कि हम आपका स्वागत कर रहे हैं, वहां पे चाय, नमकीन, बिस्किट, जो नमकीन चाहेंगे, जो बिस्किट चाहेंगे, उनको कई तरह से
तो ये कैसे एंटिसिपेट कर ये नहीं, ये लोग जानना चाहते हैं, आम आदमी ये जानना, मैं उसी पे आ रहा हूं, आगे आ जाइए। मैं ये जानना चाहता हूं कि कैसे एंटिसिपेट कर लिया कि ed आने वाली है।
उसी पे आ रहा हूं मैं। देखिए प्रतीक जी, जब आप 10 सालों तक संवैधानिक संस्थाओं का गला घोट के रखते हैं, संवैधानिक संस्थाओं में बैठे हुए पदों पे लोगों का गला घोट के रखते हैं, तो कई लोग हिमायती होते संविधान के। उन्हीं लोगों को कहीं ना कहीं घुटन और दमन महसूस हो रही थी। वही लोग हमारे हिमायती हैं, वही चाहते हैं कि संवैधानिक संस्थाओं को वापस मुक्त किया जाए और वापस संविधान के दायरे में लेकर।
मतलब इन्होंने स्पष्ट तो नहीं कहा, लेकिन ये कहा कि ed के लोगों ने ही मुझे बताया है। अब ये बताया है इन्हें या नहीं, या इन्होंने या इन्होंने सिर्फ बहस की एक मुद्दे की एक लाइन खींच दी।
और एक छोटी सी बात प्रतीक जी, देखिए ऐसा है कि जो लाक्षागृह में जलते हैं वही सूरमा निकलते हैं।
जी हाँ, क्या बात,
तो rahul gandhi जी ने जिस तरह से गरीबों की आवाज उठाई है, नौजवानों की आवाज उठाई है, महंगाई के खिलाफ आवाज उठाई है, बेरोजगारी के खिलाफ आवाज उठाई है, तो ये लाजमी है कि उन पे इस तरह के मुकदमे और ये सब चीजें चलेंगी।
हाँ। जी जी जी
प्रतीक जी, सिर पे कुल का बड़ा टीका, अभी तर जीवन का रस भी। पर ed का केस कोई आज नहीं हुआ। जब उनकी सरकार थी तब उन पर नेशनल हेराल्ड का ed का केस हुआ। किया किसने? इस देश की आजादी के लड़ाई लड़ने वालों ने पांच हजार करोड़ का माल पचास लाख में यंग इंडिया बनाकर मां बेटा ने हड़पा था, उसका केस किया और उसमें आज दोनों मां बेटे जवान पर चल। दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात,
मैं मैं वो वो, वो केस में मैं ये जानना चाहता हूं कि होने वाला है या नहीं।
भाई कंस को सबने देखा होगा, जिन लोगों ने पढ़ा होगा या सीरियल देखा होगा, कंस को सपने में कृष्ण नजर आते थे। उसी तरह से चोर को सपने में पुलिस नजर आती है, rahul gandhi को जमानत पर उनको ed नजर आती है। इसमें कौन सी बड़ी बात है? दूसरी बात, दूसरी बात आप सुनिए, rahul gandhi किसान से मिलते हैं, पूछते कौन जात हो भाई, पत्रकार से मिलते हैं, पूछते कौन जात हो भाई, तुम्हारा मालिक किस जात का है भाई, सेना से पूछते मिलते हैं, पूछते तो कौन जात का हो भाई, जिससे पूछते हैं उसके जात पूछते हैं। और जब उनसे पूछता था कि कौन जात, वंश क्या है, जात क्या है और क्या है गोत्र, आ दादा लेटे सीमेट्री में जात पूछे पौत्र। ये सिर्फ भारत में इन मक्कारी चल सकती है।
नहीं नहीं।